तो नमस्कार दोस्तो आज हम जानेंगे कि SDO की सेलरी क्या होती है आपको इस वीडियो में बताएंगे कि SDO को कितना वेतन दिया जाता है और किस तरह से इनको सेलरी परदान की जाती है तो दोस्तो इससे पहले आप जान लेजिए कि SDO की फुल फॉर्म क्या होती है SGO को पूरा नाम क्या होता है तो दोस्तो हम आपको इस वीडियो में इनकी salary और इनके नाम से वाफिक कराने वाले हैं हम आपको बताएंगे कि SGO का पूरी full form क्या होती है तो चलिए जान लेते है SGO की full form तो आईए चलिए दोस्तो अब हम जान लेते हैं कि SGO की full form क्या होती है तो दोस्तो SGO की full form होती है sub divisional officer और SGO की full form हिंदी में कुछ इस परकार है SGO को हिंदियों में उप विभाग दिकारी कहा जाता है तो दोस्तो आपको इसकी full form के बारे में पता चल गया होगा आईए अब आगे जान लेते हैं कि SGO की salary किस परकार दी जाती है तो आईए चलिए दोस्तों हम जान लेते हैं कि SGO की salary कितनी होती है समानियत एक SGO को मासिक टनखा 23,640 रुपे के आसपास हो सकती है जिसमें elements and grades अलग से सामिल है यह है शुरूबात में नए भरती किये गए SGO अधिकारी को मिलती है सभी सुवीदाएं और भरते को जोडने के बार शुरूबाती इस तर पर SGO की salary 59,378 रुपे प्रतिमा हो सकती है जबकि senior post के अधिकारियों की तनका इससे अधिक हो दी है दोस्तो आपको इसकी salary के बारे में जानकारी हो गई होगी हमें उमीदर जानकारी अच्छी लगी होगी जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को like, share, comment करके जरूर बताएगा वीडियो को लेकर कोई सवाल या सुजाव है तो comment करके पूस सकते हैं दोस्तो वीडियो को social media पे जरूर share कीजेगा ताकि जो लोग salary जानना चाहते होंने काफी मदद मिल सके I hope दोस्तो वीडियो अच्छी लगी होगी